नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। आज सावन का दूसरा सोमवार है और ये दूसरा सोमवार अपने आप में बड़ा महत्वपूर्ण है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सावन के दूसरे सोमवार की महिमा क्या है और सावन का दूसरा सोमवार इस बार किन खास योगों के साथ आ रहा है, इस विषय पर आज बात करेंगे। चाल चक्र में आज क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे कि इस बार सावन का दूसरा सोमवार अपने आप में इतना महत्वपूर्ण क्यों है, सावन के दूसरे सोमवार पर किन समस्याओं का समाधान होगा और सावन के दूसरे सोमवार पर भगवान शिव की कृपा प्राप्त करने के सरल प्रयोग क्या होंगे, इस विषय पर भी बात करेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि इस बार सावन के दूसरे सोमवार का महत्व क्या है। देखिए, सावन में हर सोमवार का अपना एक महत्व होता है। सावन का हर सोमवार भगवान शिव की पूजा के लिए विशेष माना जाता है और सावन के हर सोमवार पर लोग भगवान शिव को जल चढ़ाते हैं, व्रत रखते हैं, उपवास रखते हैं, प्रार्थना करते हैं, तो सावन के दूसरे सोमवार पर उनको वरदान प्राप्त होता है। लेकिन इस बार सावन के दूसरे सोमवार पर एक विशेष संयोग बन गया है, एक विशेष कॉम्बिनेशन बन गया है। सावन का दूसरा सोमवार प्रदोष व्रत को साथ में लेकर के आ रहा है और प्रदोष के व्रत के साथ सावन के सोमवार का जो कॉम्बिनेशन बना है, सावन के सोमवार की जो स्थिति बनी है, ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। प्रदोष वैसे भी भगवान शिव के उपासना की तिथि मानी जाती है। ऐसा मानते हैं कि दुनिया के समस्त दोषों का नाश करने के लिए प्रदोष पर भगवान शिव की पूजा करनी चाहिए और सावन में प्रदोष पड़ रहा है, वो भी सावन के सोमवार पर प्रदोष पड़ रहा है, तो एक ऐसा संयोग बन गया है जिसमें छोटी से छोटी पूजा भी आपको बड़े से बड़ा लाभ देगी। प्रदोष के बारे में कहते हैं कि अलग-अलग दिन पड़ने वाले प्रदोष की महिमा अलग होती है। सोमवार का प्रदोष अलग, मंगलवार का अलग, बुधवार का अलग, ऐसे अलग-अलग दिन के प्रदोष का जो महत्व है वो अलग-अलग बताया गया है।
सावन में सोम प्रदोष का जो ये संयोग बन गया है कि आज सोमवार भी है, सावन भी है, प्रदोष भी है, तो इसका संयोग जीवन की हर मनोकामना को पूरा कर सकता है। अगर आप रीजनेबल मनोकामना करते हैं, अगर आप उपयुक्त मनोकामना करते हैं तो आपको लाभ होगा। इस दिन उपवास रख करके भगवान शिव की पूजा और मंत्रों का जप किया जाए तो आर्थिक और पारिवारिक समस्याएं दूर हो जाती हैं। सावन के सोम प्रदोष का संयोग एक ऐसा संयोग है कि छोटी से छोटी पूजा भी, छोटी से छोटी प्रार्थना भी आपकी कामनाओं को पूरा कर देगी। अगर संतान से संबंधित कोई समस्या है तो आज के दिन की पूजा उपासना से विशेष लाभ लिया जा सकता है, चाहे मामला संतान प्राप्ति का हो, चाहे मामला संतान की उन्नति का हो, आज के दिन की पूजा से विशेष फायदा, विशेष लाभ हो सकता है। प्रदोष के दिन भगवान शिव की पूजा प्रदोष काल में करना सर्वोत्तम होता है। यानी जैसा आपको लगातार बता रहे हैं कि सावन का महीना, सोमवार का दिन और उसके साथ जो प्रदोष का संयोग बन गया है, तो अगर आप उसका पूरा फायदा उठाना चाहते हैं तो आज प्रदोष काल में पूजा करें, यानी सूर्यास्त के 45 मिनट पहले और सूर्यास्त के 45 मिनट बाद वाले समय में। क्या प्रयोग करेंगे सावन के दूसरे सोमवार पर जब प्रदोष का भी अद्भुत संयोग बन गया है? किस तरह के प्रयोग करें कि हमें लाभ की प्राप्ति हो? देखिए, अगर आपकी शादी को काफी समय हो गए हों और आपको संतान की प्राप्ति ना हो पा रही हो तो क्या करना चाहिए? भगवान शिव को जल अर्पित करिए और जल में थोड़ा सा शक्कर मिला लीजिए। शक्कर मिले हुए जल से भगवान शिव का अभिषेक कीजिए और जल की धारा शिवलिंग पर गिराइए। जल में शक्कर मिला करके जल की पतली सी धारा शिवलिंग पर गिराते जाएं और मन ही मन या बोल बोल कर रुद्राष्टक पढ़ते जाएं। नमामि शमीशान निर्वाण रूपम विभुम व्यापकम ब्रह्मवेद स्वरूपम, ये पढ़ते जाएं और जल की धारा गिराते जाएं। इसके बाद जब जल अर्पित कर लें तब शिव जी से संतान प्राप्ति की प्रार्थना करें। और ये प्रयोग पति पत्नी अगर एक साथ करें तो बहुत उत्तम होगा।
ऐसा हो सकता है कि पति जल चढ़ाएं और पत्नी रुद्राष्टक पढ़ती रहें, या पत्नी जल चढ़ाए और उस समय पतिदेव रुद्राष्टक पढ़ते रहें। ये प्रयोग अगर पति पत्नी एक साथ करें तो ज़्यादा उत्तम होगा।